Very very good evening to all of you. तो डियर स्टूडेंट, हमने आपके जो है लेटेस्ट क्लास के फोल्डर में अगर आप जाओगे तो बार बार मैं रिपीट कर रहा हूँ क्लासेस कैसे देखनी है। आपको एक फोल्डर लेटेस्ट क्लास का मिलेगा, उसके अंदर अगर आप जाओगे तो उसके अंदर आपके पास में बेसिकली जो चार आपके पास में मेजरमेंट ऑफ स्टैंडर्ड टेंडेंसी, उसके अंदर जाओगे तो उसमें चैप्टर सारे मिलेंगे, chapter 1, chapter 2, chapter 3। Chapter 1 जैसे मीन है, तो अब मीन कोई एक वीडियो का ही टॉपिक नहीं है, तो उस मीन के अंदर जाओगे तो उसके अंदर 01, 02, 03, 04 क्लासें मिलेंगी। और इसके साथ साथ में आपके पास में 10 ईयर जो पिछले 5 से 6 साल जो लेटेस्ट क्वेश्चन है उस क्वेश्चंस का सीरीज मैं आप लेकर के चल रहा हूं, क्योंकि आपका कोर्स पूरी तरीके से कंप्लीट हो गया है। आपके कोर्स से रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कंटेंट से रिलेटेड कोई भी डाउट हो, तो आपके पास डाउट नंबर है, आप उस पर मैसेज करें, आपको हम इमीडिएट रिस्पॉन्स करेंगे। क्लियर है बच्चों? तो ठीक है, तो कोर्स आप अपना, अब कोर्स आपके ऊपर है कि भैया आप कब खत्म करना चाहते हैं। आप कहते हैं सर हमें कोर्स पेपर हमारा कोर्स जल्दी कवर करवा दो, तो बच्चे कोर्स कवर हो चुका है, आपके ऊपर है कि आप चाहो तो आप आज ही कवर कर लो, अगर आप कर सकते हो तो। पूरा कंटेंट सब कुछ अच्छे से पीडीएफ सब कुछ आपको अवेलेबल है। मैं आप एग्जाम तक आपके साथ जरूर जुड़ा रहूंगा, वो किस चीज़ से रिलेटेड जुड़ा रहूंगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, क्योंकि आपने कोई यूनिट कंप्लीट करा और उससे लास्ट के 5 साल के क्वेश्चन अगर आपने नहीं किए तो बच्चे वो करना ना करना बराबर है। मैं फिर से बोल देता हूं, अगर आपने लास्ट के 5 साल के क्वेश्चन अगर आपने कर लिए, भले आपने यूनिट नहीं करा हो तो भी आपके एग्जाम्स अच्छे जाएंगे। अगर आपने लास्ट के यूनिट अच्छे से कर लिया, 5 साल क्वेश्चन नहीं करे तो पेपर खराब ही जाएगा। तो कुल मिलाकर के अगर आप बोलोगे सर एक चीज़ बता दो सबसे इंपॉर्टेंट है, तो यूनिट वाइज सीखना बहुत जरूरी है, नहीं तो आपका रट्टाफिकेशन लगेगा। डायरेक्ट अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करोगे तो रट्टा से ज़्यादा कुछ नहीं होने वाला, आप रट्टा मारोगे मारोगे। इसलिए अगर रट्टाफिकेशन से बचना चाहते हो तो पहले आप यूनिट और उसके कॉन्सेप्ट को समझिए, फिर आप आइए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, फिर आपको अच्छे से समझ में आएगा। अब यहाँ पर मैं इस क्वेश्चन में फोकस करूंगा, इससे कॉन्सेप्ट्स वगैरह तो हमने यूनिट में डिस्कस करा है आपके, correlation एंड regression नाम से दो चैप्टर है आपके। क्लियर है बच्चे? चलिए स्टार्ट करें। बच्चे क्वेश्चन आपके पास है, coefficient of correlation between x and y for the 20 item is 0.3। तो यहां पर आपके पास जो वैल्यू गिवन है r equals to 0.3 and n equals to 20 items, 20। Mean of x is 15, x bar equals to 15 and that of y is 20 and mean of y is 20, while standard deviation are 4 and 5 respectively. So standard deviation of x is 4 and standard deviation of y is 5.
At the time of the calculation of one item 27, देखिएगा कैलकुलेशन के टाइम पे एक आइटम जो 27 हैज रॉन्गली बीन टेकन, 27 गलती से ले लिया गया, taken as 17 in case of x, 27 has wrongly been taken as 20 as 17 in case of x series। तो 27 has wrongly been taken as 17, 27 को गलती से 17 ले लिया गया, 27 तो सही था, इसको गलती से 17 ले लिया गया। 27 has been wrongly taken as 17, clear है, 17 गलती से आया, 27 होना चाहिए था। X series and the 35 instead of 30 in case of Y, 35 ले लिया गया इंस्टेड ऑफ 30, तो जो 30 होना चाहिए था उसकी जगह पर 35 आ गया, 35 रॉन्ग आ गया। Y series, find the correct coefficient of correlation. अब कोएफिशिएंट ऑफ correlation का फॉर्मूला क्या है आपके पास में? कोएफिशिएंट ऑफ correlation के फॉर्मूले पर अगर आप जाते हो बच्चे, तो आपके पास में R equals to sigma x y upon n minus sigma x upon n into sigma y upon n, clear है, upon standard deviation of x into standard deviation of y। Clear है बच्चे? या फिर सिंपली मैं स्टैंडर्ड डेविएशन अभी under root standard deviation of x क्या होगा, sigma x square by n minus sigma x by n का होल स्क्वायर। क्लियर है बच्चे? स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई क्या होगा, sigma y square by n minus sigma y by n का होल स्क्वायर। क्लियर है बच्चे? ये बात समझ में आई? तो बेसिकली आपके पास में कोएफिशिएंट ऑफ correlation का ये फॉर्मूला है, डिनोमिनेटर जो देख रहे हो standard deviation of x standard deviation of y है। अब आपके पास में अगर करेक्ट स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है सारी चीजें करेक्ट होनी चाहिए। आपके पास में समीशन एक्स चाहिए, समीशन अब आपके पास में है तो सही इन्फॉर्मेशन यहाँ पर, बट वो ये सारे इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि जब आपके पास में एक्स सीरीज का एक डाटा ही गलत लिख लिया, वाई सीरीज का भी डाटा ही अगर आपने गलत लिख लिया, तो ऑब्वियसली कि सारे के सारे इन्फॉर्मेशन जो आपसे कैलकुलेट हुई है सब कुछ गलत ही हुआ है। तो इन सबको ठीक कर करके हमें वैल्यू रिप्लेस करना है। तो अब आ रही है भैया, ये तो हम इसमें रिप्लेस करेंगे, तो ये चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, बट सबको ठीक करना पड़ेगा। आइए पहले मैं यहाँ पर समीशन ऑफ एक्स की बात करता हूँ। रॉन्ग Wrong summation of x equals to x mean 15, मतलब सब पे 15 15 डिस्ट्रीब्यूट हुआ पड़ा है गलती से, और नंबर ऑफ आइटम्स कितने हमारे पास है 20, तो 20 आइटम से 15 15 डिस्ट्रीब्यूट हुआ पड़ा है रॉन्गली, तो टोटल सम कितना हुआ होगा 300। क्लियर है बच्चे? और यहां पर अगर आप देखते हैं तो करेक्ट समीशन एक्स निकालना है आपको, तो 300 तो गलत है, तो इसमें से आप रॉन्ग नंबर सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। रॉन्ग नंबर क्या आपका एक्स सीरीज के अंदर, एक्स सीरीज के अंदर आपके पास में 17 है, 17 माइनस कर दीजिए, और करेक्ट नंबर क्या है 27, तो प्लस 10 देना है तो 310। ये क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? और इसी तरीके से आपके पास में रॉन्ग समीशन ऑफ वाई है, रॉन्ग समीशन ऑफ वाई, तो हमारे पास में मीन ऑफ वाई, वाई का एवरेज कितना है 20, और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन कितने हैं 20, तो टोटल कितना आएगा हमारे पास में 400। क्यों पता लगा आपको? मीन 20 मतलब सब पे 20 20 शेयर हुआ है, 20 ऑब्जर्वेशन, तो 400 शेयर कर दिया, तो ये रॉन्ग सम है। क्लियर है बच्चे? अब आपके पास में करेक्ट समीशन वाई, तो 400 में से आपका जो है वाई सीरीज की बात करता हूं, तो जो रॉन्ग है वो उसको आप सब्ट्रैक्ट करो 35। क्लियर है बच्चे? और जो करेक्ट है उसको लो आप 30, और इस तरीके से आपके पास है 5 तो 395। क्लियर है, समझ में आया बच्चे? कोई डाउट है तो बच्चे प्लीज पूछेंगे। आगे बढ़े, चलिए। तो अब आपके पास में समीशन, ये x summation y आपके पास में 2 आ गया, n तो भैया 20 ही रहेगा। अब आपके पास में और क्या गिवन है जरा देखते हैं। और आपके पास में गिवन है आर, तो आर का फॉर्मूला तो आपके पास में ऑलरेडी है, r equals to summation x y minus summation x summation y upon n upon n upon n and standard deviation of x into standard deviation of y। तो r की वैल्यू क्या है आपके पास में 0.3 equals to summation x and y, summation x and y, ये सारे ये रॉन्ग है सारे डेटा, तो रॉन्ग डेटा है तो मैं यहां पर रॉन्ग ही फाइंड करूंगा पहले, क्लियर है, उसको फिर बाद में करेक्ट करेंगे। समीशन एक्स वाई मेरे पास में नहीं है 20 and summation x by n summation y by n, मतलब mean of x and mean of y, mean of x and mean of y 15 into 20, Upon standard deviation of x and y, तो 4 into 5 20, तो 0.3 into 20 plus 300, ये वहां जाके 20 मल्टीप्लाई है प्लस हो जाएगा, और फिर 20 इनको मल्टीप्लाई करेगा summation of x and y, तो क्या आ जाएगा आपके पास में, wrong summation x and y equals to, wrong summation x and y equals to 20 into 0.3 plus 300, 306 into 20, 6120। Clear है बच्चे? रॉन्ग समीशन एक्स वाई है, तो हम यहां से क्या निकाल सकते हैं, correct summation x and y कैसे निकलेगा, 6120 है, रॉन्ग वाले इसमें से माइनस कर दो, जो आपके एक्स और वाई में जो एक्स इंटू वाई जो रॉन्ग है, ये एक्स और वाई है, रॉन्ग वाले माइनस कर दो, 17 इंटू 35 एक्स इंटू वाई हो गया ना, और करेक्ट वाला एक्स इंटू वाई ले लो, प्लस 27 इंटू 30। क्लियर है बच्चे? अब सॉल्व करेंगे इसको, तो correct summation x y equals to 6120, solve करेंगे, 17 इंटू 35, 17 इंटू 35, 595 प्लस 27 इंटू 30, 27 इंटू 30, 810। क्लियर है? 5 मिनट वेट कीजिए बस, सॉल्व करेंगे आप, 6120 माइनस 595, 595 प्लस 810, तो आपके पास में 6335। क्लियर से समीशन ऑफ, ये correct summation of x y, तो क्या क्या फॉर्मूले की रिक्वायरमेंट थी, summation of x y n, n तो वही रहेगा, summation x summation y correct हो गया आपके पास में। अब आपके पास में क्या चाहिए, correct summation of x square. यहां से आप देखेंगे summation of x square, x square की वैल्यू आपने निकाली है यहाँ पर कहीं पे, एक्स स्क्वायर तो दिया होगा आपको, देखता हूँ एक सेकंड रुकिए, होल्ड।
हाँ जी बच्चे देखिएगा, आपके पास स्टैंडर्ड डेविएशन गिवन है, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स का फॉर्मूला क्या है, under root summation x square by n minus summation x by n का होल स्क्वायर, यही होता है ना फार्मूला, ठीक है। स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स क्या गिवन आपके पास है बच्चे 4, standard deviation of x square, तो ये आपको फाइंड ही करना है ना, एक्स स्क्वायर की नीड है, अपॉन में एन आपके पास में 20 है, minus summation of x, summation of x आपके पास में क्या है, रॉन्ग वाले आपके पास में है, तो आपको क्या निकालना है यहाँ पर, सबसे पहले एक्स स्क्वायर रॉन्ग वाले निकालने हैं, तो समीशन ऑफ एक्स स्क्वायर, तो समीशन ऑफ एक्स आपके पास में गिवन कितना है, समीशन एक्स बाय एन, तो समीशन एक्स बाय एन मतलब कि मीन ऑफ एक्स की बात कर रहे हैं, तो मीन ऑफ एक्स क्या है 15 का स्क्वायर, सॉल्व करेंगे तो 16 equals to summation x square by 20 and minus 225, solve करेंगे 225 माइनस 16 209, 225 plus 16 241 into 20, summation x square equals to 4820। Clear है बच्चे, 4820 क्लियर है। अब इसमें आपको क्या करना है, जो x series है तो x का आपको रॉन्ग वाले का आपको स्क्वायर माइनस कर देना, रॉन्ग क्या 17 का स्क्वायर एंड प्लस करेक्ट क्या 27, 27 का स्क्वायर आपने ऐड कर देना है, तो 4820 289 प्लस 27 का स्क्वायर, 27 का स्क्वायर 729, तो 4820 माइनस 289 प्लस 729 5260। क्लियर है, समझ में आया बच्चे? तो ये हमारे पास में क्या आ गया, ये हमारे पास में 5260 करेक्ट एक्स स्क्वायर आ गया। सिमिलरली आप क्या निकाल सकते हो यहां पर, summation of standard deviation of y equals to standard deviation of y equals to Under root summation of y square by n minus summation y by n का whole square, and standard deviation of y क्या हमारे पास में 5 है। Summation y square by 20 and minus summation y by n का स्क्वायर, तो y by n mean of y क्या है 20, 20 का स्क्वायर क्या होगा 400, तो 25 425 into 20 equals to summation y square, तो 425 गुणा 20, 425 गुणा 20 8500, कितना आया वाई स्क्वायर 8500, जगह कम है मैं लिख देता हूँ। Summation y square equals to 8500। पता लगा आपको कैसे आया? ये रूट यहाँ स्क्वायर हो जाएगा 25, ये 400 प्लस जाएगा 425, फिर 20 मल्टीप्लाई कर देगा, बट ये इनकरेक्ट है। अब मैं correct summation of y square की बात कर रहा हूँ, मैं इसको यहाँ लिख रहा हूँ, ठीक है, correct summation of y square. आपका जो इनकरेक्ट वाला है उसमें से y में क्या गलती हुई थी आपसे, 35 ले लिया था, उसका स्क्वायर माइनस कर दो प्लस 30 का स्क्वायर, तो आप सॉल्व करेंगे 8500, 35 का स्क्वायर माइनस 3 12 25 एंड प्लस 9, 35 का स्क्वायर 12 25 और प्लस 900, तो 8500 माइनस 12 25 प्लस 900, 8175। क्लियर है बच्चे? ये हमारे पास में आ गया। अब मैं इसको कंटिन्यू कर रहा हूं, इसको यहां पे, ठीक है, पिंक कलर तो दिखेगा इस पे, देख लेता हूं, वो दिख रहा है। देखो बच्चे, इसको मैं कंटिन्यू, एक ही पेज पे सारा आ जाएगा बच्चे। फिर आपका क्या पूछ रहे हैं अंकित, पूछो। देखो अब मेरे पास में करेक्ट निकालना है, तो करेक्ट के लिए मेरे पास में जो है फॉर्मूला है समीशन एक्स बाई n। तो summation, correct summation of x and y कहाँ है मेरे पास में, correct summation of x and y, ये this one 6335 upon n 20 minus summation of x by n, तो correct summation of x by n, तो करेक्ट समीशन ऑफ एक्स क्या है 310 by 20 into correct summation of y, correct summation of y क्या है 395 upon 20 upon Summation of x square, मैं पीछे कर देता हूँ, मेरे को जगह तो मिलेगी नहीं यहाँ पे बच्चे, एक पेज ले ही लेता हूँ। हाँ जी देखिएगा, r equals to summation x y minus summation x by y n minus summation x by n into summation y by n upon under standard deviation of x means under root summation x square minus summation x by n का whole square into under root summation y square by n minus summation y by n का होल स्क्वायर। यही है हमारा formula. R equals to summation x y क्या है हमारे पास में, समीशन करेक्ट 6335 by 20। Summation x summation y क्या है, समीशन एक्स और समीशन वाई 310 395, 310 और 395 upon under root x square क्या है, x square by n, x square देख लीजिएगा करेक्ट एक्स स्क्वायर 5260 और वाई स्क्वायर क्या है वो भी देख लीजिए आप जरा 8175। तो क्या है summation x square by n, n आपका 20 है और ये मीन ऑफ एक्स जो हमने ऑलरेडी निकाल लिया है माइनस 310 बाई 20 का square under root 20 minus summation y square by n, तो जो 395 बाई 20 का होल स्क्वायर। क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को जरूर पूछे, कोई डाउट है बच्चे? बैठ जाओ, अंदर बैठ जाओ। क्लियर है? कोई डाउट? हेलो, हाँ जी, सामने देखेंगे हम। Then R equals to, solve करिए आप सीधा कैलकुलेटर आपके हाथ में, 6335 divided by 20, 316.75 upon 20 minus 31 10/20, 15.5 into 395/20, 395/20, 19.75। Clear है बच्चे? तो 6335 divided by 20 upon under root 5260, 5260 divided by 20, 263 minus 15.5 का square 240.25 and 8175 divided by 20, 408.75 and minus 19.75 का होल स्क्वायर। सॉल्व करेंगे, R equals to coefficient of correlation equals to 316.75 minus 15.5 into 19.75, 306.125 divided by 20, 263 minus 240.25, 22.75, 22.75 into अच्छा 263 minus 240.25, 22.75, 408.75 minus 19.75 का square, 390.06। R equals to 316.75 minus 306.125, 1010.625 upon 22.75 under root 4.76 in 408.75 minus 390.06 under root 4.323 and coefficient of correlation equals to 10.625 divided by 4.76 into 4.325, 20.587. 10.625 divided by 20.587, 0.516। ये आपका करेक्ट आंसर है कोएफिशिएंट ऑफ correlation का। क्लियर है बच्चे, समझ में आ गया आपको ये? अब इसमें से कुछ देखिएगा, मैं आपको जो भी पढ़ा रहा हूँ सिलेबस पूरा हो गया है, कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर आपका हो गया है। अब आपको जो भी करवा रहा हूँ मैं, ये सिर्फ और सिर्फ आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। तो जो 10 ईयर का फोल्डर है उसको आप जरूर जरूर रिवाइज करें। एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस आते हैं आपके सामने के क्वेश्चंस ऐसे आते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चंस ऑलरेडी मैंने आपको पहले यूनिट वाइज जो फोल्डर है उसके अंदर भी ऐसे क्वेश्चन मैंने एक नहीं बहुत करवाए हुए हैं, अलग अलग तरीके करवाए हुए हैं प्रैक्टिस के लिए। पर फिर भी आप 10 ईयर की डिमांड होती है, सर 10 ईयर बताइए, लेटेस्ट 5 ईयर क्वेश्चन बताइए, तो ये रहा आपका लेटेस्ट 5 ईयर क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन है। तो अब नेक्स्ट क्लासेस पे नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, 5 क्वेश्चन करवाऊंगा मैं हर यूनिट से रिलेटेड, जो कि जिससे ही आसपास या फिर जो सेम क्वेश्चन उठ करके आपके पेपर में देखने को आपको मिलेंगे। तो 5 क्वेश्चन हर यूनिट से, और वो 5 क्वेश्चन आपका पूरा कवर कर लेगा। क्लियर है बच्चे? मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लासेस में। Thank you ji, thank you so much. 30 days study plan, ठीक है, मैं नेक्स्ट क्लासेस में आपका जो है 30 डेज प्लान ही लेकर के आऊँगा और उसके बारे में बताऊंगा उसको आपको कैसे करना है। correlation और regression करो स्टार्ट बच्चे, इसके बाद यूनिट 1 के बाद correlation and regression. Index number independent units हैं, उसको आप कभी भी कर सकते हो, उसका किसी से कोई लिंक नहीं है। टाइम सीरीज इंडिपेंडेंट यूनिट है, उसका किसी से कोई लिंक नहीं है। प्रोबेबिलिटी इंडिपेंडेंट यूनिट है, तो आप फर्स्ट यूनिट सबसे पहले पढ़ें, उसके बाद correlation regression पढ़ें, उसके बाद बाकी 3 यूनिट में से आप कोई सा भी उठा करके पहले आगे पीछे करके पढ़ लो, उससे कोई दिक्कत नहीं आएगी। इंडेक्स नंबर लेंथी यूनिट है तो छोटे टाइम सीरीज को वाइंड अप करो पहले, ठीक है। तो आपका correlation regression करो यूनिट 1 के बाद, उसके बाद आप टाइम सीरीज के ऊपर फोकस करो, टाइम सीरीज के बाद फिर आप इंडेक्स नंबर पर फोकस करो, लास्ट में प्रोबेबिलिटी पे फोकस करना है आपने।